नमस्का बीसे नियोज के खास मुलाकात मैं मैंक शितिजादेश्मु का आप सभी का स्वागत करती हूँ आज हमारे स्टूडियो में हैं कॉंग्रेस के वरिष्ट नेदा भाई जप्ताप और इनसे हम बात चीत करेंगे फिलाल जो है नाकपुर में शीज सत्रे शुरू है और शीज सत्र के दौराण जो है विपक्ष हावी होता हमें दिखाई दे रहा है और इसी मुद्द को लेकर और साथ ही साथ राज्य के अन्य मुद्दों के लेकर हम आज उनसे चर्चा करेंगे सबसे पहले मैं स्वाधत करती हूँ सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप यह सबसे पहला मेरा सवाल जो आपसे यह है कि शीज सत्र शुरू है और शीज सत्र का आज का आखरी सप्ता है और आखरी सप्ता में भी महाविकास आघड़ी के नेता जो है आकरमक दिखाई दे रहे है आज भी हमने देखा कि आपने सभाका त्याग किया है मतलब इधान अदेखाई है क्योंकि हमने जब यह सदन में यह मुद्दे उठा रहे थे हम लोग क्या है कि हमारे कुछ विपक्ष के कुछ अस्त्र है कुछ डिवाइसिस है उसके मादेब से हम हमारी बाद सदन में रख सकते है जैसे 289 एक ऐसा प्रावदान है कि विपक्ष उसमें बात क कर सकता है सरकारी पक्षिस में बात नहीं कर सकता उनके पास दूसरे को या यह है विकल्प है वो उसका इस्तिमाल कर सकते हैं तो हमने करीबी रिष्टे में शादी थी और उसमें उस वक्त के यह जो है गाडियन मिनेस्टर गिरिश माहजन वो वहां मवजुद थे खाना खा रहे थे उनके साथ और बाज़पा के विधायक थे आमदार थे बाज़पा के यहां के नगर सेवक्ते कॉर्पुरेटर थे तो वो सारी बाते उन्होंने उस माध्यम से उठाई थी अब ऐसा है कि एक आपने देखा होगा पिछले हापते एक सिरसेनक के कोई नेता ना सेके और वो कही न कही दिखाई दे दे किसके साथ फोटो थी उनकी उनके उपर कारवाई हुई होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए यह मुद्द के साथ है खाना खाते हुए अब उसकी स्टोरी इस तरह की है कि यह मुद्दा तभी उठा था यह 2018 की बात है तभी उठा था तो यह शादी में जिस शादी में यह गए थे उसका जो इन्वेटिशन था वो एक रात में उसको चेंज किया गया यह दावा कर रहे हैं मुख्य मंतरी और राज्य के ग्रह मंतरी हो मिनिस्ट देविंदर जी आया और उन्होंने सफाई दे उसके उपर और उन्होंने मांगे कि इन्हें माफी मांगने चाहिए अब ऐसा है कि इतने हलके में अगर हर चीज कोई लेता है सरकार लेती है तो वो सही नहीं है उस मुद रूद का रूद पानी का पानी हो जाएगा तो उसमें सरकार के और से कुछ लोग बात कर रहे थे कुछ मंतरी बात कर रहे थे जो कि अलॉड नहीं है हमारी बात एक हतम होने के बात उनके पास जो पक्षा है वो रख सकते है वो बोल सकते है खुलासा कर सकते है उसके बारे म इकास करके हमारी जो पिठासन आधिकारी होती है, जो अभी एक मैला है, निलम गोरेताई, वो डेपुटी हमारी सभापती है, तो उनका रवया जो मैंने देखा, बिस साल से मैं हूँ, निचले सदन में था, उपले सदन में हूँ, इस तरह का रवया मैंने कभी भी किसी भी बापती हो, उनका मैंने कभी देखा ने, पूरी तरह वो, जैसे किसी पार्टी के बात करते हैं, ये पार्टी से उपर होते हैं, वो जगा ऐसी है, कि हमारे सभीधान के तहत, उन जगों के एक एहम एहमियत है, वो सारी चीज़े कहीं भी दिखाई ने दे रहे, हमने उठके वो ही कहा, कि भई, आप बिढासन आधिकारी है, आप सभीधानिक पोस्ट पे है, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, तो उनका रगवरिया इस तरह का था, विपक्ष के साथ, हमारे साथ, कि ने, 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 आप लोगों को बात नहीं है, उन्हों ने उपर जहां से ये आवाज आत वो सारे हमारे माइक बंद कर दिये, तो ये लोक्तिंत्र में ऐसा नहीं होता, ये सदन इसके लिए होते हैं, जो आप बात, आप सवाल नहीं कर सकते हैं, और बकाईदा आपको आप उसमें प्रोटेक्टेड है, कानून से प्रोटेक्टेड है, ये तो उल्टा हो गया, तो उस बात को लेके हम लोगों ने सदन का सवादय किया था, आज पूरी दिन के लिए जो पूरा सदन की प्रक्रिया पूरा जोकार करम था, उसके पर हमने पाइकॉट किया था और फिर बाहर रखे हमने बात की था, आप लोगों से भी बात की थी. तो ये बड़ा दुर्भागी पुरुन है कि इस मारास्ट में ऐसा कभी भी हुआ नहीं है यूपी में क्या होता है बाणराज्यू में क्या होता है ये मारास्ट ये चत्रपति शिवाजी माराज का मारास्ट है ये शावू फुले अंबेटकर जैसे बहुत बड़ी हस्तिया ये पंजाब रहों देश्मुक जैसे बड़ी-बड़ी हस्तिया जिन्नोंने पूरे देश के लिए एक मिसाल साबित की है ये यहां से जो बहुत सारे इसे कानूना थे जो मारास्ट ने पहले बनाया और फुल पूरे देश ने उन कानूनों को अपने अपने राज्यों में किया यहां तक कि कुछ कानून यहां मारास्ट ने बनाया और देश के भी कानून उसके आधार पे बन गई, यह मारास्ट है, ऐसे मारास्ट कभी भी हमने देखा नहीं और बहुत दुर्भागी पूरुन है कि आज का दिन इस तरह से और इस तरह से उनका रवया, खास करके उपसभ विदानिक है नहीं, यह हमारा आरोबी है और हमारा दावादी है। विदानिक है कि यह शादी वो नहीं थी, उन्होंने एक खतीफ नाम के माउल भी है, शायद यहां नासिक के है, उनकी शादी है और उनका और दावुद का कोई सम्मन नहीं, यह उन्होंने सदन में बयान किया। तो मेरा सवाल मैंने यह बुठाया था कि भाई, जब यह इनका सम्मन कोई भी किसी ऐसे गैर कानूनी या दावुद वांटेड है, इस देश का वांटेड है, वीश्व का वांटेड है, उनके साथ नहीं है। तो फिर उनके शादी में यह IB के लोग क्या कर रहे थे, इंटिलिजिन्स ब्यूरो के देश के इंटिलिजिन्स ब्यूरो के लोग उहां क्या कर रहे थे, और पुलीस क्या कर रहे थी उनके शादी में, जिनका समन इन सारे घटकों से नहीं हैं। ऐसा दावा अगर सरकार करती है और उप मुक्या मंतरी देवेंदर फेटनुमित जो उन्होंने सदन पे कहा, तो सदन में कहा, तो तभी मैंने ये कहा कि फिर वो अधिकारी जो इस शादी में शरीक हुए थे, मौझूद थे, उनके उपर कारवाई क्यों हुए? बिलकुल, और आपने कारवाई की अभी मांग भी की है, बिलकुल की है हमने, उनके उपर आगे आप, आप यह कॉंग्रेस की क्या भूमिका रहेंगे, इसमें मुद्दे को देखुएंगा, इसमें सिर्फ कॉंग्रेस की बात नहीं, हम लोग जो विरोधी है, उसमें सारे है, उसमें राइस्टरवादी, पाउर साप की राइस्टरवादी, अभी राइस्टरवादी में बड़ी मुश्किल है, सियुसेना है, उद्धवजी की कॉंग्रेस है, तो हम सारे मिलके, हम लोगों ने यही सवाल पूचा, सवाल यह नहीं है, कि आप विपक्ष का आवाज इस उनको रोकना चाहिए, यह भी उनका अधिकार है, जहां तक पिठासन अधिकारी का सवाल है, जहां तक क्योंकि सविधानिक जो व्यवस्ता बनाई हुई है इस देश में, हमारे सविधानिक वो आख़जादी, उनको हग भी दिय है, और उनको ड्यूटी भी दिय है, उनका यह भी बनता है, उनका फर्ज भी बनता है कि मैं सदन ठीक डंग से चले, उसके बाद जो मैंने देखा और सुना वो यह था कि उन्होंने सदन चला लिया, ऐसे, कैसे, समझ भी नहीं आता, उन्होंने, उनका काम यह बनता है कि विपक्ष को बुलाएं, उनसे बात करें, अधिकारियों के ओर से या उनसे हमारी अपिक्षा होती है, देश के अपिक्षा होती है, सविधान के अपिक्षा होई है, पर इन्होंने तो, मैंने सुना कि उन्होंने तो चला लिया, तो यह किस बात का यह देती है, संदेश क्या देना चाहते है, कि आप, हम तो आपको य यही नहीं करते, consider यही नहीं करते और इस तरह से लोगतंतर नहीं चलता, लोगतंतर का आधार जो है, यहां तक कि अंबादात जानवे जी बार-बार हाथ उपर कर रहे थे कि मुझे कुछ बात करनी है, उनको उन्हों ने यह दे के बिठा दिया, ने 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 आप किसको बात नहीं कर दोगा, यह तरीका नहीं है, यह जो जिस धंग से वो बात कर रही थी, कुर्सी पे बैठके, वहां के, तो बात बिलकुल लोक्तांत्रिक नहीं है, वो उस सवागरे के मालकिन नहीं है, वो हमारे सब्वेदानिक व्यवस्ता का एक हिस्सा है, और वो किसी भी पार्टी की नहीं होती, वो होती है, सब्वेदानिक व्यवस्ता की मुख्या होती है, उसको सदन चलाना है, दोनों तरफा चलाना है, हमारी भी अगर कोई गलत बात है, वो भी बरदाश्ट नहीं करनी चाहिए, हमें भी उन्होंने दंडित करना चाहिए, या हमें भी चुपचाप बिठाना चाहिए, लेकिन सदन में विरोधी पक्षनेता का बहुत बड़ा महत होता है, विरोधी पक्षनेता को भी अब किसे बात करना चाहते है, आप किसको बात करवाना चाहते हैं? zombies नौ representative को चक्रेखाने है अपैंसे अक्क्षम, विरोग अंब विरोग बात है, या हुे बहुत ही मतलब बहुत ही बात है, और धिस अनकॉस्टुति को उनकॉसे भंशलर से और ह। Because I have seen so many years, last 20 years, I have been working in both the houses, lower houses, lower house and upper house also. But this was something which was unfortunate and if you ask me, it is uncalled for. बिल्कुल, जिस तरह से आपने कहा कि वीपक्ष को बोलाने जिया जाता, आवाज दबाई जा रही है, लेकिन एक और जो है प्रकाश अमबेड कर कहे रहे हैं कि वीपक्ष अपनी मांगों को लेकर या मुद्दो को लेकर कमजोर दिखाई दे रहा है, क्या बतावे हैं? ऐसा है कि यह बात कुछ अब तक सज भी हो सकती है, मैं यह नहीं कहे रहा हूँ, ऐसा है कि वीपक्ष यहां विधर्ब में शित कालिंट सत्र क्यों होते हैं, एक अगरिमेंट है, जब हम यह कहते हैं कि नागपूर मारास्ट की उपराजदानी हैं, तो यहां शित कालिंट सत किसानों के इशूज हैं, बाकि सारे इशूज हैं, पहले दिन से हम लोग नहीं यह किया है, ऐसा है कि यह जो अनसीजनल जो रेंफॉल हुई, जो अवकाली बारिश जिसको कहते हैं, बेर मासम बारिश की जो यह बात हुई, उसके उपर जो इतना बड़ा नुक्षान हुआ आज उन्हों ने, मुक्यमंतरी जी ने उसका जवाब दिया है, शायर हम नहीं थे, पर निचले सदन में दिया है, तो ऐसा है कि हमने वो मुद्दे उठाए, हमने जो वी स्पोर्ट हुआ, यहां कल गलरात को, सोलर इसमें, एक्स्प्लोजिव में जो हुआ, इसमें तकरीब दस बारा लोग यह हो गए, उनका दो पता भी नहीं लगा कि चित्रे चित्रे हो गए, उस कंपनी में इसके पहले भी ऐसे वाकिया हुआ है, तो आप ऐसे कैसे कर सकते हैं, किसी के जिन्दगी के साथ, किसी की अगर जान जाती है, तो चाहे कौन सी भी कंपनी हो, इस तरह का यह नहीं होता, रेड जोन में जो कंपनी आती है, उसकी यह गाइडलाइन होती है, एसोपी बोलते हैं, उसको स्टैंडर्ड ओपरेटिंग प्रॉसेस, वो अगर वो फॉलू नहीं करते हैं, किसी के जीवन के साथ खेलने का अधिकार किसी को भी नहीं है, देश के कानून, देश के नागरिकों के लिए बने हैं, नागरिक कानून के लिए ने बने हैं, तो उस मुद्दे को लेके भी हमने मुद्दा उटाया, आवाज उठाई, जैसे ये मुद्दा था, कानून सुवस्ता की बात थी, मराठा आरक्षन की बात थी, तो जितनी मुद्दे इस हैं वो सारे हमने उठाए, हो सकता है कि अब प्रकाश जी अमबलकर आवाज की अगर विपक्ष की आवाज की बात कर तो आज तो आवाज होगी तो आज जोरदार हो गई तो लेकिन अगर किसी तो आप विपक्ष कितना भी आप चिलाओंगे तो भी उसका कोई असर जो सरकार है या सरकारी महिकमा है उसके उपर नहीं होने वाला, जो नहीं हो रहा है, जो नहीं हो रहा है. बिल्कुल, अभी जिस तरह से आपने कहा कि किसानों को बे मौसम बारिश के वज़े से नुकसान हुआ है, मुख्यमातरी ने अभी एलान किया है कि 44 कोटी की मदद उन्हें दी है, करोड की मदद उन्हें जाहिर की है, तो क्या बताऊगे, जिस तरह से आपने बताया कि विधर 1000 करोड उन्हें ये कहा, पिछले देड़ साल में हमने किसानों को दी है, ये बात मैं बता रहा हूँ, मेरबानी नहीं है, इस देश का किसान अनदाता जिसको कहा जाता है, जिसके बदावलत हम दो वक्त की रोटी खाते हैं, अगर वो तकलीफ में हैं, तो सरकार का फर्ज ब की थी, इसके दोरान, खास करके बजट, बजटरी सेशन था उसके दोरान जब उन्हें की थी, बारिश के मौसम में जो हमारा ये होता है, सत्र होता है, उसमें भी मौंसुन सुत्र में की थी, तो उसका नतीजा ये है कि किसी को 100 रुपया मिला है, किसी को 1500 रुपया मिला है, जो बताया गया, मिडिया पर बताया गया, मैं आरोप नहीं कर रहा हूँ, अब ऐसा है कि ये अगर हालात रहे और उसमें एक अच्छे खासी फ़सल बनी है और बे मुसम बारिश के वज़े से वो फ़सल खतम हो गई, तो वो वेचारत साल भर में क्या खाएगा, जहां तक मैं इसा हुआ, UPA1 में ये निर्णे लिया गया था, देश के सारे किसानों का 22,000 करोड का रण करजा माफ किया गया था, क्यूंकि देश का किसान पूरे, सिर्प महरास्टर का नहीं, देश का सारा किसान जो है, जो आपको और हमें ये अनाज हुगाता है, हमारे लिए देश के पहली बार ऐसा हुआ, पिछले दस सालों में नरेंदर मूदी जी की सरकार है, और आपने देखा होगा, किसानों की क्या हालत हुई, किसानों के जो तीन काले कानुन जो बनाएगे, जिसके लिए, तीन सो सतर दिन, देश के किसान, देली के, देहलीज पे बैटे थे, और ये हमारे देश के प्रदान मंत्री, उसमें जूड़े थे, कि ये सारे आतंगवादी है, लाल खिले में जो कुछ तमाशा हुआ, वो आपने देखा, और कभी भी एक आसू भी, वैसे मगरमच के आसू हो बहुत बहाते हैं, चोटी-चोटी बारतों में, और बहुत सारे मुद् दी, सिर्फ और सिर्फ ये कानून के लिए, हारके उनको ये तिन जो कानून है, वो पीछे लेने पड़े, अभी तक विड्रौ नहीं किये, वादा किया था, किसानों से, कि हम इसको विड्रौ करेंगे, अब तक विड्रौ नहीं हुआ, ये देश के प्रदान मंत्री का रव है, और आज कल सिर्फ किसानों की बात करके, भाशन करके होने वाला नहीं, चलो विड्रौ की बात करते हैं, कपास की हाल थे, हमारे यहां, जो ये बना, प्याज बना, ताजू भी इस बात का है, जब प्याज बनता है, तब आप उनको एक्सपोर्ट का ये नहीं देते, दल प्याज बता नहीं, फिर भी मैं बता रहा हूं कि कपास को लेके 5000 का रेट दिया गया है, तो उसमें कपास बनती ही नहीं, उसका खर्चा ही उससे जाधा है, और आप यहां बड़ी-बड़े आंखडे बता के, अगर आप ये कह रहें कि आप किसानों के बहुत बड़े ये ह सपोर्टर है, तो I think कि वो कोई ठीक है, पुलिटिकली आप भाशन करिए, आंखडे दे दिजिए, आंखडे तब मैं मानूंगा जब उसके हाथ में वो पैसे जब जाते है, आजकल जो वो इंपोर्टन है, वो जो आखड़ा है, वो इंपोर्टन है, और वो आंखडे हमने 30 रुपए से लेके, 70 रुपए से लेके, 100 रुपए से लेके, बहुत सारे खिसानों का, इस तरह का हमने देखा है, उनको मदद जो है, ये अगर मदद है, तो भरगवान इने बुद्दी दे, बिलकूर, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि राज्य में कई मुद्दी है, जिसम प्रदान मंत्री जी ने कहा था शुरुआत में, हर साल दू करोड नौकरिया देंगे, उसके बाद ये वही प्रदान मंत्री है, उसमें बदलाव करके पिछली बार जब दुबारा चुनके आए, तो उन्हें ने वो आकड़ा निचे लाया था, अब ऐसा है, देश के प्रदा बनी, और हर चीज नहीं होना है, जब हमारे पुराने संसत के उपर आतंग वादे हामला हुआ, तब नहीं संसत, कोई नहीं चीज बनती है, तो उसका पूरा पुकता व्यबस्ता होनी चाहिए, पाँच बच्चों ने, बेरोजगार बच्चों ने, आप बेज़रोजगार की बाद की इसले में कहा रहा हूँ, पाँच बेरोजगार बच्चों ने संसद में घुसके, संसद के अंगर उन्होंने जो उधम मचाया, यही सुरक्षा है, यही नई संसद का मकसद है, और दुर कानून उनके signature के बगर पूरा नहीं होता, उनके signature होती तब जाके वो कानून में तबदिली होती है और वो लागू होता है देश के ब्रदानमंद्री अकेले उसका उद्गाटन करके जैसे हम फिल्मों में देखते हैं वो हमने देखा है देखिए और ये पाच लोग जो संसत के अंदर गए थे उनको पास देने वाला कौन था बाजबा के MP थे तो ये हाला थे और उन बच्चों ने कहा हम बेकार हैं हमें नौकरी नहीं मिलती उनमें कोई engineer है कोई और है तो ये हाला थे देश के इसके हमारे बेरोजगार जो है उनके ये हाला थे तो ये देश के प्रदान मंतरी चाहे कितनी भी बड़ी-बड़ी बाते करे नौकरिया तब होगी जब विदेश से कोई बड़ी-बड़ी कमपनिया आएंगी इस देश में जासुई भी नए बनती थी जब हम आजाद हुए थे 1947 में उससे लेके 70 साल में जो इस देश बना गया इसका ताना अबाना जो सारे हम लोग देखते हैं कभी भी ये माहुल हमारे देश में था नहीं और कभी भी ऐसा माहुल होता देश के जो ये विभाग है खास करके लेबर विभाग है उनकी एक वेबसाइड है उस वेबसाइड पर आखड़े आते हैं कितने बेरोजगार हैं अभी वो बंद कर दिया देश के प्रदान मुंत्री जिनने उनके उपर पाबंदी लगा दी शायद अभी वो दाखड़े दिखाई नहीं दे रहे हैं लेकिन छे मैंने पहले तक वो आखड़े सारे दिखाई दे रहे हैं और सबसे वर्स्ट सबसे बेकार स्थिती आज देश में हैं सबसे बेकारी बेरोजगारी इतने सालों में कभी भी नहीं थी उतनी आज़ देश में है यहाला करेश की बिल्कुल मराठा अरक्षन का मुद्धा भी महाराष्टर की राजनीती में गर्माता जा रहा है 24 दिसेंबर का अल्टिमेट जरंगे पटिल ने दिया है और उसके बाद अगर कुछ निर्णे नहीं आता है कुछ हल नहीं निकलता है तो मुंबई में मोर्चे की भी बात उन्हें नहीं कहिए और ऐसा भी कहा गया है कि वहाँ हमला होने की आशनका भी है तो कैसा देख रहे है और मराठा आरक्षन को लेकर कॉंग्रेस की क्या भूमिका है नहीं देखिए एक तो पहले यह इतना छोटा विशे नहीं है यह बहुत बड़ा विशे है इस बात को जानने के लिए आजादी के पहले भी जाना पड़ेगा आजादी के बाद में हम लोगों के चाना पड़ेगा 1902 में चत्रपति शाहु माराज जो की कुलाःपुर सहस्तान के राजा रहे उन्होंने इस देश में सबसे पहले आरक्षन डेकलेर किया था और वोस्वाक्त मराठों को भी आरक्षन उन्होंने दिया था पिछड़े हुए जाती इनको तो दिया ही था वो खुद हो के नीचे आके इसको चाय की टपरी पे चाय पिये थे एक जब पिछड़े हुए पिछड़े समाज के एक बन इन्होंने जब अपनी चाय की टपरी डाले थी तो यह एक महान व्यक्ति रहे तब से लेके जब तक ये मंडल आयोग लागुनी हुआ तब तक इसमें शिक्षा में और नौकरी में मराठो को आरक्षन था मंडल आयोग आने के बाद जो सारी दिवारे जो हमारे सामने आए वो उसके बाद मराठो को वहाँ आरक्षन नहीं मिला OVC में उनकी ये नहीं हुई उनको शामिल नहीं किया गया मैं ये बात 1992-93 की कर रहा हूँ अब ऐसा है कि ये जो आज बैटे हुए भारशब के जो लोग है सारे जो अपने आपको देश के नेता समझते हैं इन्होंने तो विरोध किया था मंडल आयोग को ये मंडल आयोग को क्या कह रहेते हैं ये मंडल ने ये कमंडल है ये बंडल है ये उनका कहना मेरा नहीं है इस देश के सारे विबन जाती द्नाती को जो आरक्षन मिला मंदल आयोग के मादयम से मंदल आयोग ने मराठा समाज को उसमें नहीं लिया पर ऐसा है कि चंद मराठा जो ये है मंत्री है कितने हो सकते हैं मंत्री अभी तक वो 70 साल में 1000, 2000, 5000 कितने ये जो शुगर लॉब्बी के लोग हो सकते हैं 24,000, 10,000 कितने ऐसे जिला परिशत के हैं कॉपरेटिव सेक्टर में तो ये 25,000 लोगों से पुरा मराठा समाज नहीं होता एक बात आप लोगों को जानना जुरूर है जो मैंने सदन में भी कई हैं पूरे देश में 32% एक समाज एक जाती, एक न्याती इस देश में किसी भी प्रदेश में नहीं है सिर्क महराश्रम में मराठा समाज है ये जानने की जुरूरत है ये अवश्रक्ता है और ये मैंने कह रहा हूँ 1932 में जब अंग्रे जो ने ये किया था सेंसेस किया था उसमें था और वो डिकलेड है 1942 में सेंसेस में है 32% मराठा समाज इस प्रदेश में है वो सारा आमीर है क्या और वो मांग क्या रहे है वो पोलिटिकल आरक्षन नहीं मांग रहे वो मांग रहे है कि भाई हमें इसमें नौकर में आरक्षन दे दीजे, हमें सिक्षा में खास करके आरक्षन दे दीजे, आपको एक बात और भी बता दू, ये बात भी भैने सदन में रखी है, 1984, करनाटक सरकार ने एक निर्णाई लिया था, जो ये प्राइवेट, जितने भी शिक्षापती है जितने भी ये हैं, तो आप जानते हैं अगर प्राइवेट हैं तो पैसे के सिवाए कुछ नहीं होता, अब गरीब किसान का लड़का, लड़की कैसे पढ़ाईए, अब बताईए तो, तो वो आरक्षन मांग रहे हैं सिक्षा में, वो आरक्षन मांग रहे हैं इसमें, 1984 में जो करनाटक सरकार में एक निरने लिया था, कि ये जो प्राइवेट जितनी भी संस्ताय हैं, वो सरकार के आगे या सरकार के बराबरी का ही फीज रख सकते, उसे जाधा ने रख सकते, लेकिन ये देश के सारे जो जितने भी पूंजी पते थे, जितनकी ये एजुकेशन इं सुट्रिम कोड तक गए और 1994 में, 1994-95 में उनके पक्ष में निरने आया, और उसके बार आप देख रहे हैं, किसी किसान के लड़के को, लड़की को अगर मेडिकल में आया, किसके पास है 35 रुपया, किसके पास है 40-40-50-50 रुपया, तो उसमें वो कह रहे हैं कि भाई, हमें सिख्षा तो दो, उसमें आरक्षन जो था, जो था, एश्वंदराव चवान ने 1959 से, जब ये बात हुई, आजादी के बात, ये जब आयोग की निर्मिती हुई, मागा स्वर की आयोग की निर्मिती हुई, तब ये थोड़ा सा मत भिन्नता हैं, उसमें चर्चा, कि नहीं, म मारास्टे के भागे विदाता है, जन्होंने ये जो हमारा मारास्टे के जो निर्मिती हुई, 1960 में, उसका मंगल कलश, खुद लेके आये थे, ये आप सारे जानते हैं, उन्होंने वो आरक्षन शिक्षा में और नौकरे में रखा था, मंडल आयों तक, तो जो चीजे थी, वो चीजे वो मांग रहे हैं, अचा उसमें आपके विधर में बे एक अलग बात है, ये बिलकुल जानना ज़रूर है, क्योंकि यहां का जो माराठा समाज है, पंजाडा और देश्मुक जैसे एक द्रस्टा नेता यहां हुए, और उन्होंने कहा कि भाई, आप लोग कुन माराठा का आप सर्टिपिकेट लगाई है, तो आपको जरूरत नहीं है, ये स्टोरी नहीं है, ये हकिकत है, अब इन सारे चीजों को आप नजर अदास करोगे, इन सारे चीजों को अगर आप मानोगे ने, और फिर ये कहते रहोगे, और उसमें अगर आपने देखा होगा, इस महाराष्ण में कभी भी OBC वर्सेस मराठा, धंगर वर्सेस ये आदिवासी, ये कभी भी विवाद नहीं था, आज ये विवाद क्यों हो रहे हैं, और खास करके पिछले पास-दस सालों में क्यों विवाद हुए हैं, और देवेंदर फड़नविच जैसे सुल्जे हुए एक राजनीतिक हम समझते उलको, सदन में आके ये कहते हमने आरक्षन दिया था, वो आप लोग टिका नहीं पाए, ये क्या बच्चो वाली बात है, आरक्षन आपने दिया था मतलब क्या था, जो हाई कोट में जो लड़ाई लड़ी गई थी, जो वकिल आपने दिया था, वही वकिल उसमें सुपरिम कोट में थी, वही वकिल हाई कोट में थी, हाई कोट में जो स्टे हुआ, तो कैसे हुआ, तो ये इस तरह की बाते कभी भी इसके पहले नहीं हुई थी, और दूसरा, बहुत ही ज़ादा इंपॉर्टल नहीं, ये जो आरक्षन की बात करें, हमने आरक्षन दिया था आपको अधिकारी नहीं था आपका अधिकार किस ने किया था इस देश में देश की सभिदान की 102 102 इसकी जब अमेंडमेंट हुई और उसमें उसका पार्ट 36 उसमें राजज के जो अधिकार है पूरे इसके समाज को आप आरक्षित करते हैं मौका देखके या election को देखके वो सारे अधिकार के इंदर्ड़ने अपने हाथ में लिये थे मतलब वो सारे अधिकार थे राष्टपती के साथ देश के राष्टपती मैं ये बात कर राओ, 2018 के बात करो, जब यह उन्होंने दिया था, यह बात यह 102 वी जो गटना दुरुस्ती हुई, यह हुई थी 11 तारीक को, 11 अक्टूबर में हुई थी, 11 ऑगस्ट में हुई थी, इन्होंने निरने कब लिया था, 30 नोएंबर को इन्हें आधिकारी नहीं था, यह क्या बात करते हैं, और अब यह कह रहे हैं, कि ने, ने, वो interpretation, तुम interpretation कैसे कर सकते हो, जब केंदर के, देश के, सुपरिम कोट ने इसको interpret किया है, और उन्होंने कहा है, कि आपके आधिकार नहीं है, तो यह मुझे इस बात का बड़ा ताजूब लगता है, जूट पे जूट, जूट आप बोले जा रहे हो, और पूरे देश को, पूरे समाज को, आप एक दूसरे से, जिस तरह से लड़ा रहे हो, क्या आप हासिल करना चाते हैं, मराटों के खिलाप, यह OBC, OBC के खिलाप, वो दूसरे, और यह हमारे जो धनगर समाज है, उनके खिलाप, यह है, आदिवासी ह नहीं होता, दूसरी बात, यह बहुत इंपॉर्टन बात है, बहुत सारे लोग, इनके बारिकाई जो है, आरक्षंड की, वो शायद जानते ने, मुझे माफ कर दिजेगा, मैं किसी को यह नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैं बता दू, क्या सव्विदान कहता है, यह सारे आरक् कर सेंट के उपर नहीं होनी चाल, ठीक है, जो कोई कानून नहीं है, इस देश का कोई ऐसा कानून नहीं है, फिर भी मान लो एक मिनिट के लिए, वो है, अब हमारे सव्विदान ने आरक्षंड किस तरह से दिया जाए, उसका पूरा डिटेल हमारे सव्विदान में है, और उसमें ये भी है कि आप सिर्फ economically weaker section करके आप नहीं दे सकते हैं, देश के प्रदार मंत्री ने दे दिया, EWS का कानून करा के उन्होंने 10% दे दिया, तो 60% हो गया, तो आप किस तरह से कह सकते हैं कि हम 50% पार नहीं कर सकते हैं, अपने तो और भी करिये, राजो को extra, मैंने मेरे 30-31 मिनिट के भाशन में, मैंने सिर्फ आरोग नहीं किया, मैंने उसका रास्ता भी बताया, कि ये रास्ता है, जो देश के प्रदार मंत्री अगर चाहे, देश की सरकार अगर चाहे, तो राजो को ये दे ही सकती है, और फिर जो बात मराठा नेता कर रहे है, हम लोग भी कर रहे है, कि किसी के भी आरक्षन को, किसी को दका नहीं लगाना है, जो कुन्भी मराठा है, मराडा कुन्भी है, उनको तो मिली रहा है, विदरबे में भी ये इश्यू है ही नहीं, ये इश्यू खास करके मराठवाडा में हैं और बाकी अन्य विभावों में हैं, और वो सिर्फ वो ये कह रहे हैं, हमें सिक्षा लेने दो, वो बच्चे ये कह है कि हमें सिक्षा में आरक्षित किजिए हमें नौकरी में आरक्षित किजिए यही तो कह रहे हो और क्या कह रहे तो यह सारे कानूनी प्रावधान आपके सामने हैं लेकिन आपकी मानसिक्ता यह नहीं है आपको OBC को लडाना है माराठों के खिलाप माराठों को लडाना है OBC क खिलाप आपको लड़ाना है धनगरों को आदिवासियों के खिलाप आदिवासियों को लड़ाना है ये धनगरों के खिलाप और आपको बस राज करना है और यही इस तराक की भाशा जो वो करते हैं हमेशा हमने दे दिया ये लोग उसको कोट में टिकाने पाए ये बच्चो वाली बात जो हो रही है वो बिलकुल गलत है और उसकी हाकी गत्वा कितने लोग जानते हैं चलो आप बताईए ये जो मैंने गतना करम सारे कहें कितने लोग जानते हैं और कोई जरूरी भी नहीं वो इसका क्योंकि मैं एक अगर विदायक हूँ अगर मैं किसी मुद्दे पर बात कर रहा हूँ तो मेरा फर्स बनता है कि मैं उसकी पूरी जानकारी लो 102 की जो अमेड्मेंट हुई अब देखिए ये करह है की 102 के अमेड्मेंट के तैत हमारे आधिकार नहीं लिए गए The चलो 105 की amendment क्यों हो गई देश के सभीदान की 105 की amendment क्यों हो गई वो इसलिए हुई क्योंकि 102 में जो अधिकार उनके राजों के जो आरक्षित करने के आरक्षन देने के जो अधिकार थे वो छीने गए थे वो वापस दिलाए गए तो ये जो कहते हैं देवंदर जी फटनवेज क हमारे आधिकार थे तो कैसे थे फिर 105 की amendment क्यों आई देश के सभीदान की amendment कोई मामूली बात नहीं होती यह बहुत बड़ी बात है तो इस आरक्षन के मुद्दा जो है उसको लेके सिर्फ उसको sensitive बनाना है दो प्रदेश के दो जो बड़े घटक है उनको लड़ाना है और अब यह चुपचापने बेटे गए अब ओभी सी समाज भी इस बात को समझा है समझ रहा है ऐसा है कि यह आंदुलन होने के पहले से विदरबग का जो मराठा है वो कुन भी मराठा है और उसमें पहले से वह आरक्षित है अभी जो economically weaker section EWS का जो 10% मिला है उसमें सारे लोगो को भी मिलना चाहिए हमारा कोई गूस में यह नहीं गरीब भ्राह्मन भी है हमने हमने बहुत सारे देखे है तो उसे हमारा विरोध नहीं है लेकिन आप यह अधिकार राज्यों को देके राज्यों की जो मसले बहुत सारे इसमें इस देश में गुर्जर अंदुलन है इस द इसमें संबोधन में मैंने ये बात कही है बिल्कुल जिस तरह से आज जो है सुदिन मुंगंटिवार ने मेडिया से बात करती हुए कहा कि इंडिया आगाड़ी की बैठक हो आज जो हुई है जिसमें केजड़ेगाल उद्धव ठाकरे मिलने वाले है तो उन्होंने कहा है कि जितनी बैठक होती है उतनी बीजीपी की जीत वहाँ हुई है और अभी जो पाश राज्यों की चुनाओं हुए उसमें दिखाई दिया है मैं एक बात बता दू कि जब मेरी सरकार्ती तभी EVM के बारे में यह जो करेट सुमया जो बहुत बगग बगग करते हैं और जिस तरह से उन्होंने गंडिया हरकते की है आप जानती भी है उनका मकसद क्या होता है पर उस वक्त हमारे केंदर में सरकार्ती UPA 1 थी, महरास्टर में हमारी सरकार्ती, देश के विभिन राज्यों में हमारी सरकार्ती और उस वक्त उन्होंने एक सवाल उठाया था कि यह EVM TEMPER हो सकती है तबी मैं प्रवक्ता था कॉंग्रेस का मैंने इसमें आपके मीडिया के सामने मैंने कहा था अगर उनके दिमाग में ये सवाल है तो उसका जवाब हमें देना चाहिए और रही बात खास करके EVM को लेके मैं बताना चाहता हूँ आपको ये EVM टैमपर हो ही सकती है ये मैं नहीं कह रहा हूँ ये विश्व में सारे जो ये हैं वो सारे कह रहे हैं और जिन्होंने ये EVM की शुरुवात की दिए चाहे हो जर्मनी हो चाहे फ्रांस हो उन्होंने तुरन बंद कर दिया क्योंकि उनको पता लगा कि लोक तंत्री से नहीं चलेगा अब वो हमारा तो मैं तो मैं आप इलेक्शन करवाईए इस देश में चलो बैलेट पेपर के उपर चुनाओ पे मांग की है और आप हर छे महिने में हमारे हाथ में जो मुबाइल है उसमें बदलाव आता है टेकनोलोजी बदलती है ये 2000 पहले की जो 25 साल पुरानी ये जो तकनीक है उसमें तो बहुत सार बदलाव आ गया तो आप उसको लेके क्यों बैठें तो ये मंगटिवार क्या कहते है वो उनको कहने दो हकिकती ये है कि ये EVM को लेके उनका पुरा कंट्रोल है देश के पूरे इलेक्शन कमिशन के उपर कंट्रोल है अभी तो सुप्रीम कोट का ये था वो भी निकाल दिय आ गया यानि एलेक्शन कमिशन के कमिशनर की ये होती है ये नियोकती होती है उसमें एक अपेक्स बाड़ी बैठती है उसमें सुप्रीम कोट किये जो हमारे नया दिश वुआ करते थी वो रहते थे अभी वो भी नहीं है अभी तो मनमानी हुए जो नरेंद्रमूदी जी च जीत कह रहे है तो मैं बताना चाहता हूँ कि इस देश का नागरिक देड़ सो साल जिन्हों ने राज किया उनके खिलाफ रस्ते पे जब उतरा था आपके खिलाफ भी उतरेगा जिस सरसे अभी चुनाओ की बात हुई है चुनाओ दोजाए चोविस लोकसभा के चुनाओ है और उससे पहले जो अभी हमने देखा कि राहूल गांदी ने पुरे देश भर में यात्रा निकाली थी उसका कितना फायदा इस चुनाओ में होगा और क्या रन्मीती रहेगी कॉंग्रेस की क्या बता है आप राहूल गांदी जी की भारत जुड़ों को पुलिटिकली इसको आप कनेक्ट मत किजिएगा राहूल गांदी ने कभी भी ये ने कहा कि मैं कॉंग्रेस की लिए ये कर रहा हूँ जी नहीं उन्होंने साफ कहे दिया था मैं खोद और देश के सारे लोगवा मुझूद थे जाकन्यकुमरी से निकले उन्होंने ये कहा था कि मैं मेरा देश जो आज पूरी तरह धर्मों में जातियों में बटवाने का पाप ये जो भाजप के सरकार निकले मैं उसको जोड़ने का काम कर रहा हूँ यह वही सरकार है भाजप की ये वही नरेंदर मूदी जी है और उनके सारे चमचे चपाटे है सारे जो कहे रहे ते कुछ नहीं होगा जब लोग, लाखों लोग जोड़ना चुरूँ गे रहे तब जब जाके ये इनको लगा कि भाई ये कुछ और हो रहा है और चोप हो रहा है ऐसा है कि उन्होंने पोलिटिकली ये नहीं कहा कि मैं कॉंग्रेस के लिए भारत जोड़ा भियान कर रहा हूँ, उन्होंने ये कहा था और मैं बिलकुल उसको रिपीट करना चाहता हूँ, मेरा देश जो पूरी तरव भिखर चुका है पिछले 10 सालों में उसको जोडने का काम राहूल गांदी ने किया, और वो लगातार करते रहेंगे, लोगसबचनवा को लेकर कॉंग्रेस की क्या रहन नेती है, किस तरह की भूमिका रहना की कॉंग्रेस की भूमिका एकदम सपस्ट है कि इस लोक तंतर में जो हरोज हमारे लोक तंतर की तोहिन हो रही है हरोज लोग तंत्र को पेरो तले कुछला जा रहा है सबसे पहले लोग तंत्र क्यों होना चाहिए सरकारिक क्यों होनी चाहिए इसलिए होनी चाहिए क्योंकि सब्ता का विकेंद्रिकरण नीचे जाके यह जो पंचायत राज जो आप देख रहे हैं जो कॉंग्रिस की देन है आज ग्राम पंचाइट के जब ये होते सदस या ग्राम पंचाइट का हमारा जो ये होता है मुख्या होता है सरपंच होता है वो जो निरने लेते हैं वो देश के प्रदान मंत्री भी उसको बदल नहीं कर सकते हैं ये लोक तंत्र हैं और लोक तंत्र हुआ समाज है, जो पिछड़े हुए लोग है, जो माइनॉरिटी है, जो गरीब है, उनको उससे फाइदा हो, हमारे देश के प्रदान मंत्री फाइदा तो अमबानी, आदानी और उनके जो एक 7-8 जो उनके आजू-बाजू में हैं, उनका ही कर रहे हैं, मैंने कह रहा हूँ, आप हमारे देश के सारे एःपोर्ट अदानी को दिये गए, सारे बंदरगा अदानी को दिये गए, अब मुंबाई की सबसे बड़ी छोपड-पटी वह भी अदानी को दिये गए, अब अगर ऐसा है, इसको लोगतंतर पहेंगा, अदानी का AC-Z गुजरात में हैं, 10000 एकड में, कोई बात ने, वो भरे 20,000 एकड में रहे, कोई हमें कोई उसे ने, अगर उसे रोजगार मिलता है, उसे अगर देश सुधरता है, सबसे जादा ड्रक्स, इसी बंदरगा पे, अदानी के बंदरगा पे, इस देश में एतना बड़ा ड्रक्स कभी भी नहीं आया था, जो अदानी के बंदरगा पे आया है, कैसे आया है, हमारा सवाल है, इसका जवाब नहीं दे रहे हैं, क्यों, शरम आती है, डर लगता है, तो ये बहुत कुछ जैसे मालिक बनके बैठे हैं, ये देश के चालग वगर के ने बैठे हैं, लोकतंत्री ये कहता है, कि आपको देश चलाना है, ये चलाने रहें, ये बस राज कर रहे हैं, वो जो चाहें, वो ही उसने के लिए लोकतंत्र हैं, वो जो चाहें, वो ही वो करना चाहते हैं, तो दुरबाग्य इस देश के 140 करोड के आबादी के देश के कि आज जो हालात हैं, वो कही न कही इस तरह जाती में जगड़े, कही धर्मों में जगड़े, कही इसमें जगड़े और जैसा मैने कहा कि ये जो कहते है वक्त, आप इतना बहुत भरोसा रखते हैं ना मंगटिवार जी हो या छो भी कोई हूँ, जब कहते हैं ना बहुत popular है आप बहुत आपको मानते, युखपूरुष कहते हैं आपके हैं, तो आप गटर से गास निकाल रहते हैं, आप देश क knowledge है कि radar के उपर अगर cloud आगे तो क्या होता यह आप ही देखा था तो हमारा simple सा कहना है आप बहुत popular हो आपको बहुत मानते हैं बेलोड पे एक election करवाईए हिम्मत है तो बेलोड पे आप एक election करवाईए और देखिए देश की जनता आपको क्या मानती है यह इसके पहले भी मैंने कहा था अभी भी कह रहा हो आपसे निवेदने इसको कट मत करियेगा मुझमें हिम्मत है कि यह मैंने कहा है ये कहने की मुझे में हिम्मत है इसलिए भी हिम्मत है ये देश का जो सविदान है उसको हम इससे बड़ा गरंथ है ये नहीं ये 140 करोड के आबादी का ये सबसे बड़ा गरंथ है हमारे हर गरंथ से उपर है क्योंकि वो नागरिक होने का हक अदा करता है तो उसके तहत मैं कहे रहा हूँ कि आप जो लोग तंतर की तोहिं कर रहे हैं आप जो हमारे सविदान की तोहिं कर रहे हैं जब चाहे जैसे चाहे उसको तरोड मरोड के आपके आपको जो चाहिए वो करवा रहे हैं तो इसे लोग तंत्र ने कहते हैं दुर्भागे से और उसका आधार अगर आप ये ले रहे हैं कि लोग तो हमें चुनके देते हैं तो लोग तभी भी चुनके देगे एक बार वे लॉट पेपर पे आ जाईए जादा से जादा क्या होगा ये जो हमारे शाम तक जो रिजल्ट आते हैं दूसरे दिन शाम तक आएगे क्या फरक पड़ता है उसे क्या फरक पड़ता है लेकिन उसे लोग तंत्र जो है मजबूत बनेगा जिसे लोग तंत्र जो है इस देश का पुकता बनेगा बहुत बहुत धन्यवाद तो ये थे भाही जक्ताब हमारे साथ और हमने राज्य सहीद देश के कई मुद्दों पर इनसे चर्चा की है और आज के खास मुलाकात में वक्त हो चला यही रुकने का आप देखते रहें BCN News, नमस्कार